प्रभातकवर.com विश्वास वही रवतार नहीं Election Commission of India ने आज से Electronic Electors Photo Identity Card यानि की E-Epic आप की शिरुवात कर दी है इस आप की मदद से अब आधार कार्ड की तरह voter ID कार्ड भी ऑनलाइन जनरेट किये जा सकेंगे voter ID कार्ड की hard copy अगर आपके पास मौझूद नहीं है तो अब इसे लेकर आपको परिशान होनी की जरूरत नहीं है अब उसकी soft copy डाउनलोड कर पाएंगे? जी हाँ, यह सुविदा वैसी ही होगी ज्यसे आधार कार्ड पर मिलती है जैसे आप UIDAI के वेबसाइट के आधार कार्ड डाउनलोड कर लेते हैं वैसे ही चुनाव आयोग की साइट से अपना डिजिटल वोटर ID कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे 25 जनवरी यानि राष्ट्य मद्दाता दिवस के मौके पर देश भर में इलक्ट्रोन इलक्ट्रोराल फोटो ID कार्ड की सुविदा शिरू कर दी गई है आईए जानते ही कि आप अपना वोटर ID कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं दो फेज में ये लॉंच की गई है सुविदा चुनाव आयोग ने दो फेज में ये सुविदा को लॉंच किया है और पहले फेज में यानि के 25 जनवरी से 31 जनवरी के बीच केवल नए वोटर जिन्होंने वोटर कार्ड के लिए अपलाई किया है और जिनका मुबाइल नमबर चुनाव आयोग से लिंक होना जरूरी है जिनका मुबाइल नमबर लिंक नहीं होगा उन्हें इलेक्शन कमिशन को अपनी डीटेल से रिवेरिफाई करानी होगी और मुबाइल नमबर लिंक कराना होगा तभी वोटर आईडी डाउनलोड कर पाएंगे डिजितल वो अप्लिकेट ना किया जा सके अब एप डाउनलोड करने के बाद आगे का प्रोसेस क्या होगा अगर आपका अकाउंट नहीं है तो मुबाइल नमबर या इमेल आईडी कार्ड के जरीए अपना अकाउंट बनाए और अगले स्टेप पर जाए एक बार अकाउंट बन जाए तो फिर लॉग इन पेज पर डिटेल्स एंटर करके लॉग इन करें आपके एपक डाउनलोड का ओप्शन दिखेगा इस पर क्लिक करें तो पीडिएफ वाई डाउनलोड हो जाएगा अब जानते हैं कि डिजिटल सुविदा से क्या फाइदा हो रहा है सबसे बड़ा इस का कार्ड लेनी के लिए अधिक समय तक इंतिजार नहीं करना होगा वही अपने वोटर कार्ड बनवाने या फिर पुराने कार्ड में कोई बदलाव के लिए कहीं भटकने की जरूरत नहीं होगी आप फोन पर भी से डाउनलोड कर सकते हैं और डिजिटल वोटर आईडी सिती में भी ये अप काम आएगा लोग सिर्फ 65 रुपए की फीज दे का डुब्लिकेट वोटर आईडी कार्ड प्राप्त कर सकते हैं प्रभातकाबर.com विश्वास वही रफदार नहीं